अगर आप एक टैक्स की प्रैक्टिस करते हो, जीएसटी की, है ना, रिटर्न कैसे भरते हैं, या कोई पंगा फंस गया किसी का को उसमें सेल टैक्स डिपार्टमेंट में, तो उसको कैसे सोल्व करना है। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? कैसे हो बच्चों? सभी अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे। आप सबके लिए लगातार वीडियोस आ रही हैं आपके करियर को कैसे स्ट्रॉन्ग बना सकते हैं। ये चैनल डिपेंडेड है भाई कॉमर्स स्टूडेंट्स के लिए, डेडिकेटेड भी है, क्योंकि आप सभी कॉमर्स स्टूडेंट्स को एक अच्छा करियर बहुत ज़रूरी, क्योंकि जो हमारे ऊपर क्या कहते हैं दाग लगा हुआ है ना दामन पर, क्या दाग कि कॉमर्स वाले हो क्या करोगे, कुछ नहीं कर सकते, साइंस लेते, कॉमर्स लेके क्या कर लिया, वही b.com करोगे, अकाउंटेंट बनोगे, करियर नहीं है। ऐसा नहीं है दोस्तों, सबसे ज़्यादा करियर ही कॉमर्स की फील्ड में है। और आपने कॉमर्स लिया तो आपने बहुत अच्छा किया है, क्योंकि कॉमर्स का व्यक्ति कभी भी भूखा नहीं मर सकता। अगर उसे कोई अच्छी जॉब नहीं मिलेगी तो उसके पास स्टार्टअप्स करने के लिए अपॉर्चुनिटी है। और कभी भी देख लेना, कोई भी कॉमर्स स्टूडेंट्स एक से ज़्यादा अर्निंग सोर्सेज पर काम करता है। अगर कहीं जॉब कर रहा होगा तो उसके साथ में कुछ ना कुछ स्टार्ट कर रखा होगा, और ये चीज़ आपको दूसरों से अलग करती है। आज बात करने वाले हैं b.com LLB के बारे में, स्कोप इसका। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो b.com कर रहे हैं और b.com के बाद LLB करने की सोच रहे हैं, और अगर नहीं भी सोच रहे हो, हल्का सा डाउट भी है मन में, तो मेरी वीडियो देखने के बाद वो डाउट क्लियर हो जाएगा। b.com प्लस LLB करो या B B A plus L L B करो या B com honours plus L L B करो, यानी कि आप कॉमर्स के स्टूडेंट अगर LLB कर रहे हो तो आपके लिए क्या फ़ायदे, कहाँ स्कोप है, इसके बारे में काफ़ी डिमांड आ रही थी कमेंट में। मैंने कहा चलो एक वीडियो बना देते हैं कि सर कहाँ कहाँ पे हमें जॉब मिल सकती है, कैसे कैसे हम अपने करियर में आगे बढ़ सकते हैं। तो मेरे पास सात से आठ ऑप्शंस हैं जो आप LLB करने के बाद कर सकते हो। वैसे तो मैं आपको एक सिंसियर तरीके से बताऊँ कि जब आप LLB कर लेते हो, ठीक है, LLB करने के बाद आपके पास ऑप्शन होता है प्रैक्टिस का कि आप किस फील्ड में प्रैक्टिस करते हो। जैसे एक होता है आपका लीगल एडवाइज़र, उसमें आप प्रैक्टिस करते हो। एक होता है जीएसटी टैक्स की नॉलेज वाले, टैक्स के लॉयर जो बनते हैं। एक होते हैं जो आपका आ, किस क्रिमिनल की प्रैक्टिस करते हैं, जुडिशरी की तैयारी करके जज बनने की तैयारी करते हैं। एक होता है जो पर्टिकुलर जो भी ऐसे प्रॉपर्टी वगैरह के काम होता है, ये सब देखते हैं। तो मेन बात है कि आप प्रैक्टिस किस में करते हो। मेरे एक स्टूडेंट है जो b.com प्लस LLB कर रखा है, एलएलएम कर रहे थे, छोड़ दिया था बीच में। उन्होंने पहले तीन साल टैक्स की तैयारी करी, यानी कि उन्होंने सेल टैक्स की रिटर्न वगैरह भरी है, सब किया। उसके बाद उन्हें आइडिया आया कि मैं जो हूँ लीगल काम देखूँगा कोर्ट में बैठ के। उन्होंने कोर्ट में बैठे वहाँ प्रैक्टिस वगैरह की और उसके बाद आप उस फील्ड में आगे बढ़ गए। वो टैक्स का काम उन्होंने छोड़ दिया, जबकि नॉलेज ले ली थी। तो भैया जहाँ पैसा दिखता है वहाँ पे चले जाओ, कोई टेंशन की बात नहीं है। तो बात करते हैं पहले स्कोप्स की। जो पहली चीज़ है, क्या क्या आप बन सकते हो after B com L L B या B B L L B या B com honours L L B. Number one advocate या लॉयर, ठीक है, वकील तो आप बन ही गए हो, सबसे पहली चीज़। और वकील बन के आपके पास, मैंने अभी बताया कि मेरा आंसर मैं दे चुका हूँ इसका कि आप प्रैक्टिस किस फील्ड में करते हो। अगर आप एक टैक्स की प्रैक्टिस करते हो, जीएसटी की, है ना, रिटर्न कैसे भरते हैं, या कोई पंगा फंस गया किसी का को उसमें सेल टैक्स डिपार्टमेंट में, तो उसको कैसे सोल्व करना है, उसके लिए आप एक एडवाइज़र बन सकते हो और अपना ऑफिस खोल सकते हो। उस ऑफिस खोल के समझा सकते हो। दूसरा तरीका है आप कोर्ट में चले जाओ, किसी सीनियर वकील के पास प्रैक्टिस कर सकते हो। अलग अलग फील्ड्स होती है, जिस फील्ड में आप प्रैक्टिस करोगे उस फील्ड में आपको काम मिलता चला जाएगा। LLB पूरे होने के बाद सर्टिफिकेट आपको बार काउंसिल से लेना ही पड़ता है, वो आप इशू ही करा सकते हो। तो एडवोकेट तो आप बन ही जाओगे, सबसे पहली चीज़। दूसरा आता है असिस्टेंट एडवाइज़र। बहुत सारी कंपनियाँ या फिर आपको सिंपली जो बड़े बड़े पोस्ट पर होते हैं वो आपको एडवाइज़र के तौर पर रख लेते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर कोई कंपनी है, उन्होंने आपको एज ए एडवाइज़र रख लिया, जो आपको उन्हें लीगल एडवाइजरी आप उन्हें देते हो, क्योंकि आपको कानूनी किताबें पढ़ रखी हैं, आपको कानूनी नॉलेज है, तो आप उन्हें सलाह देते रहोगे, आप होगे कानूनी सलाहकार, ठीक है। और वो आप यहाँ पे दोगे तो इस तरह की जॉब आपको मिल जाती है कंपनीज़ में या पर्टिकुलर डिपार्टमेंट्स में, या जो पॉलिटिशियन लोग होते हैं या और लोग होते हैं वो भी आपको हायर कर लेते हैं। नंबर तीन, और ये आपको आपको पता ही होगी जितने भी पॉलिटिशियंस हैं ना इस समय पॉपुलर पॉलिटिशियन, उनकी ज़रा स्टडी चेक करना उन्होंने क्या कर रखा है, मैक्सिमम आपको LLB करे हुए मिलेंगे। जी हाँ, क्योंकि जिन्हें कानूनी दाव पेच का पता होता है वो इन चीज़ों में आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आता है लो लो ऑफिसर। ऐसी ही बहुत सारी कंपनियों में पोस्ट होती है लो ऑफिसर की, जैसे मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज है, बड़ी बड़ी गवर्नमेंट कंपनी, प्राइवेट कंपनी, वहाँ पे लो ऑफिसर की पोस्ट होती है, जिसमें आपको पर्टिकुलर एक ऑफिसर की पोस्ट पर आप रहेंगे एक्सपीरियंस के साथ, तो जितने भी उनके कंपनी के कानूनी मसले हैं वो आप सोल्व करोगे कोर्ट से रिलेटेड। जैसे किसी कंपनी के पास गवर्नमेंट ने कोई, किसी बंदे ने कोई केस कर दिया तो आप उसके लिए लड़, लड़ोगे, ये सब सिस्टम रहता है। पर्टिकुलर सैलरी भी मिल सकती है या आपको एक फ़ीस वगैरह भी मिल जाती है। नेक्स्ट आता है बिजनेस कंसल्टेंट। आप अगर टैक्स वगैरह की नॉलेज ले सकते हो, आप बिजनेस कंसल्टेंट बन सकते हो, एडवाइजरी दे सकते हो, इसके लिए आप अपनी प्रैक्टिस भी कर सकते हो, किसी कंपनी वगैरह में जॉब भी कर सकते हो, दोनों ऑप्शन यहाँ पर रहते हैं, ठीक है। जैसे आपने देखा होगा कि बैंक में एक जॉब निकलती है अलग से, जिसे कहते हैं स्पेशलाइजेशन ऑफिसर एसओ की। उनका काम यही होता है कि बैंक के जितनी भी कानूनी चीज़ें हैं वो समझ के रखें। बिजनेस जो नया बिजनेस स्टार्टअप करते हैं उन्हें भी गाइड देने के लिए होते हैं बिजनेस डेवलपमेंट ऑफिसर्स, ठीक है, कंसल्टेंट। नेक्स्ट आता है एचआर मैनेजर। जी हाँ दोस्तों, हर कंपनी में एक डिपार्टमेंट होता है ह्यूमन रिसोर्स, जहाँ पे लोगों की भर्ती की जाती है, उसका डिपार्टमेंट, तो वहाँ पे आप एचआर मैनेजर भी बन सकते हो LLB करने के बाद, ठीक है। नेक्स्ट आता है लीगल एडवाइज़र। आप लीगल एडवाइज़र भी बन जाओगे, जिससे कि आप कानूनी सलाहकार, जिससे कि आप लोगों को सलाह दोगे, अपना ऑफिस बना के प्रैक्टिस कर सकते हो साइड बाय साइड। मैं एक बंदे से मिला, उन्होंने अपनी शॉप कर रखी है गारमेंट्स की, साथ में बोर्ड भी लगा हुआ है लीगल एडवाइज़र। तो मैंने कहा सर दोनों चीज़ें कैसे मैनेज करते हो? कहने लगा एक काउंटर रखा हुआ है, कोई कस्टमर आ जाता है दिन में एक दो, तो अपना क्लाइंट आ गया तो मैं उसे बातचीत कर लेता हूँ, बाकी सारे काम तो फ़ोन पर ही होते हैं। तो इसे कहते हैं एक तीर से दो शिकार।
तो इसलिए जो जिन्हें कल को बिजनेस करना है, वो सोच रहे हैं b.com के बाद कुछ कर लें, तो मैं कहूँगा LLB करो। LLB करके आप एक तो अपने बिजनेस को आगे बढ़ा सकते हो, कोई कानूनी दाव पेच होगी तो आप उसमें मदद कर सकते हो, और साथ में इस तरह का एक साइड बाय साइड काम भी स्टार्ट कर सकते हो। लीगल एडवाइज़र के बाद आप लास्ट आती है कुछ गवर्नमेंट जॉब्स हैं, जैसे सबसे पहले जज। अगर आप LLB कर लेते हो तो उसके बाद एग्ज़ाम होता है पीसीएस का, जुडिशरी का, उसका एग्ज़ाम देकर तैयारी करके आप डिस्ट्रिक्ट जज भी बन सकते हो। मेरा फ्रेंड तैयारी कर रहा है, अभी तक काफ़ी एग्ज़ाम दे चुका है, प्री निकल जाता है, मेंस में रह जाता है, इंटरव्यू में रह जाता है, कभी मेंस निकल जाता है, बेचारे के साथ ऐसा चल रहा है, ठीक है। उसके अलावा बैंक में मैंने बताई दी आपको एसओ की पोस्ट होती है, स्पेशलाइजेशन ऑफिसर, जिसके लिए LLB मांगा जाता है। गवर्नमेंट जो कंपनीज होती हैं, समझ रहे हो आप सभी, जितनी भी गवर्नमेंट कंपनी, जैसे आपका ओएनजीसी है, ठीक है, इंडियन ऑयल है या बीएचएल है, ये सभी जो कंपनीज होती हैं उन कंपनी में भी वैकेंसीज निकलती है स्पेशल, और उसकी रिक्वायरमेंट होती है LLB with sixty percent, fifty percent. तो ये सारी पोस्ट है। तो आप ये मत समझो कि हमें बस यही पता है कि LLB करके हम केवल वकील बन सकते हैं, ऐसा नहीं है। वकील बनने के साथ साथ आपके पास दोनों ऑप्शन है, आप अपनी प्रैक्टिस करते हो तो अपना ऑफिस खोल के आप लोगों को सलाह देकर एक फ़ीस चार्ज कर सकते हो और फ्री टाइम में अपनी अर्निंग कर सकते हो, लाइफ में फ्री रहकर। एक होता है आप किसी कहीं पर जॉब करना चाहते हो तो आप जॉब भी कर सकते हो और उससे भी आप सैलरी ले सकते हो। कुल मिला के बात यह है कि जितना अच्छा कानूनी सलाहकार होगा, जितनी अच्छी कानून की नॉलेज होगी, किताबें जितनी अच्छी पढ़ी होंगी, वो उतना ही अच्छा पैसा कमा लेता है। Thank you very much.